Zee Business के सभी दर्शकों को क्रिसमस की बहुत बहुत शुभकामनाएं और उम्मीद करते हैं आज से नए साल का और क्रिसमस का जो जश्न शुरू हो रहा है ये देश दुनिया में खुशियां लेकर आए और आपके चेहरों पर मुस्कान। तो आइए करते हैं इन्हीं अच्छे इरादों के साथ आज की शुरुआत। Share Bazaar लाइव में आप सबका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं Anil singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। हॉलिडे सीजन है, मौज मस्ती का माहौल है अनिल जी, और इंतजार है तीन दिन के वीकेंड का। तो बताएं सर, वीकेंड से पहले आज के लिए बाजार के ट्रिगर्स क्या रहेंगे?
मजबूती के ट्रिगर्स हैं दीप, और इससे बढ़िया संकेत मिल नहीं सकते हैं वीकेंड शुरू करने के पहले और त्योहारी सीजन में जाने से पहले कि डाउ में मजबूती के साथ क्लोजिंग होती दिखी है। सौ अंक मजबूत डाउ बंद हुआ है। नेस्डेक जरूर थोड़ा सा फिसला है लेकिन कोई खास बात नहीं। और दूसरी बात यह कि आज डाउ फ्यूचर्स फिर से हरे निशान में है और साथ ही एसजीएक्स निफ्टी भी धीमे धीमे मजबूती बनाता हुआ। तो ये आपका पहला ट्रिगर जो ग्लोबल मार्केट से आता हुआ। वेदांता के प्रमोटर्स आज लगभग पांच परसेंट हिस्सेदारी खरीदने की तैयारी में, ये एक और इंटरेस्टिंग स्टॉक और एक्शन में रहेगा भी। मिसेस बेक्टर्स फूड एक और दमदार लिस्टिंग के लिए हो जाइए तैयार, लेकिन Zee Business के बड़ी मेहनत, मुहिम और उसका असर आपको दिख रहा है आरबीआई के एक्शन के तौर पर। आरबीआई ने एक बार फिर से सारी डिजिटल लेंडर्स और मोबाइल ऐप कंपनियों पर निशाने पर लिया है और साथ ही जो लोग इन कंपनियों के साथ डील कर रहे हैं उन्हें सावधानी बरतने की राय भी दी है। तो ये सारा एक्शन है आज के लिए, आपको ट्रिगर्स के तौर पर रखना है नजर। दीप।
बिल्कुल अनिल जी, और इस एक्शन से ही शुरुआत करते हैं सर। ये जो अच्छी खबर आई आपको और हमारी पूरी टीम को बधाई सर कि Zee Business की जो मुहिम थी ऑपरेशन हफ्ता वसूली के जरिए, वहां पर आरबीआई का एक्शन आते हुए दिखा है सर। किस तरह से समझें इस एक्शन को और ऑफ कोर्स अब आगे क्या डेवलपमेंट्स होंगे इस खबर को लेकर?
दीप देखिए, आरबीआई गवर्नर साहब से जब मैंने दो हफ्ते पहले बात की थी और उनका इंटरव्यू किया था तो उन्होंने एक बात बेहद साफ कही थी और वो ये कि देखिए हमारी पूरी नज़र है इन डिजिटल लेंडर्स पर और साथ ही मोबाइल ऐप कंपनियों पर, हमें इस बात का अंदाज़ा भी है। और जिस तरह से आ, और उन्होंने इस बात की खुलकर तारीफ भी की कि हमने ऑपरेशन हफ्ता वसूली के जरिए इन तमाम बातों को उजागर किया और सबके सामने लेकर आए। और उसके बाद उन्होंने गाइडलाइंस भी बनाई कि जो भी ये मोबाइल ऐप कंपनियां हैं इन्हें ये बताना होगा वो किस एनबीएफसी या किस बैंक के साथ जुड़े हुए हैं, वो सारी गाइडलाइंस भी आई है। लेकिन दिक्कत जो गवर्नर साहब कह रहे थे एक ही है कि जो लोग रेगुलेटेड हैं, जो लोग हमारे लाइसेंस के अंडर में काम कर रहे हैं, उन पर तो हम पूरी निगरानी रख रहे हैं और वहाँ पर ऐसी शिकायतें नहीं के बराबर है या काफ़ी कम है। लेकिन कई सारी ऐसी कंपनियां, कई सारी ऐसी मोबाइल ऐप्स आ चुकी है जो रजिस्टर्ड ही नहीं है और जब वो रजिस्टर्ड नहीं होती तो रेगुलेटर के दायरे के बाहर होती है। फिर ये केस वो पुलिस केस की तरह वाले मामले होते हैं, न कि एक रेगुलेटर आरबीआई के तौर पर। तो उन पर किस तरह से लगाम लगाई जाए, उस पर उन्होंने कहा कि हम दो तरीके से कार्रवाई करेंगे। पहला तो ये कि हम सब लोगों को आगाह करेंगे जो लोग इन अनरजिस्टर्ड मोबाइल ऐप कंपनियों से, डिजिटल लोन कंपनियों से लोन ले रहे हैं, वो पहले ये देखे, समझे कि वाकई में ये रजिस्टर्ड है या नहीं, उनकी साइट पर जाकर देखें, उनसे कॉन्ट्रैक्ट जब भी आप करते हैं देखिए कि किस बैंक या किस बैंक एनबीएफसी के साथ वो जुड़े हैं, प्लस उनके लाइसेंसेस वगैरह देखें। तो पहली जो प्रोसेस है वहाँ पर वो आपके हाथ में, आप अनरजिस्टर्ड लोगों से, अनरजिस्टर्ड मोबाइल कंपनियों से, मोबाइल ऐप कंपनियों से आप लोन न लें। और उसके बाद जहाँ जहाँ जिस तरह की शिकायतें हम उनके पास पहुँचा रहे हैं उन पर वो आगे एक्शन के लिए जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पर ये जानी चाहिए, चाहे वो आईटी से रिलेटेड हो, चाहे वो पुलिस से रिलेटेड हो, चाहे अलग अलग और डिपार्टमेंट्स हो, वहाँ पर वो एक्शन लेंगे। तो मुझे पूरा भरोसा है। और इमीडिएटली आप देखिए मुश्किल से आठ दस दिन बाद आरबीआई की तरफ से ये कल देर शाम जो आपके लिए आया है एक पूरी तरह से आगाह करने वाला मैसेज कि आप सावधान रहें, और उन्हें ये पता है। और एक, एक, एक और इंटरेस्टिंग बात जो दीप बताना चाहता हूँ, वो सारे मुद्दे उन्होंने उठाए अपने इस क्वेश्चन लेटर में लिखे हैं, क्वेश्चन करने वाले लेटर में लिखे हैं जो हमने उठाए। पहला, मनमाना ब्याज, बड़ी भारी भरकम प्रोसेसिंग फीस, ठीक है, लोन रिकवरी के गलत तरीके, मिसबिहेवियर, गाली गलौज और साथ ही आपके पर्सनल डेटा में हैकिंग। ये चार बड़े मुद्दे हमने उठाए थे और इन चारों ही मुद्दों को जस का तस आरबीआई ने अपने आगाह करने वाले इस पत्र में लिखा है। तो आरबीआई गवर्नर साहब का, आरबीआई का धन्यवाद। लेकिन मैं फिर भी यहाँ पर एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, हालाँकि उन्होंने आगाह किया है, एक्शन भी ले रहे हैं, लेकिन अभी बहुत काम बाकी है। अब भी इन मोबाइल ऐप कंपनियों से परेशान होने वाले लोगों की कमी नहीं है। कई लोग सुसाइड कर रहे हैं, कई लोग बड़े परेशान हैं और मेंटल डिप्रेशन में है। तो दोनों तरफ से आपको भी ध्यान रखना है अगर आप इस तरह के लोन ले रहे हैं तो, और आरबीआई भी आगे और एक्शन लेगा, इसकी मुझे पूरी पूरी उम्मीद है। जी दीप।
अनिल जी, तो एक बार फिर से सर बहुत बहुत बधाई कि आपने और Zee Business ने लोगों के हित में आवाज़ उठाई और उसकी तरफ से अब रेगुलेटर की तरफ से भी कड़क एक्शन आते हुए दिखा और आशा है कि आगे जाकर और यहाँ पर रेगुलेशन बढ़ाए ही जाएगा। तो ये एक बड़ी खबर आपके लिए और अच्छी खबर से दिन की शुरुआत कर रहे हैं सर। मार्केट्स भी सर सेटअप अच्छे लग रहा है। आज के संकेतों की बात करें उससे पहले तीन दिन का वीकेंड है, वीकली एक्सपायरी भी है और काफ़ी उतार चढ़ाव वाला हफ्ता रहा है, तो मार्केट्स के लिहाज से आज क्या इंपॉर्टेंट रहेगा सर?
दीप बिल्कुल, आ, आ, मैं आरबीआई को धन्यवाद देने के साथ साथ मैं आ, अपनी टीम को धन्यवाद देना भूल गया। पूरा टीम एफर्ट से हमारे रिपोर्टर्स ने हम, बड़ा तगड़ा काम किया, हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया। और आमतौर पर बिजनेस चैनल्स में आप इस तरह के स्टिंग ऑपरेशंस देखते नहीं हैं, लेकिन दो स्टिंग ऑपरेशन हमने बड़े तगड़े किए हैं। पहला मार्केट माफिया पर, और उसके बाद आपने असर देखा कि किस तरह से इंदौर से आने वाली फर्जी एडवाइजरी कंपनियों के कॉल्स बंद हो गए और आज की तारीख में वो कॉल्स नहीं के बराबर आते हैं। मैं ये तो नहीं कहता जीरो हो गए, लेकिन पहले के मुकाबले में मुश्किल से दो या तीन परसेंट फ़ोन आपको अब आते होंगे। हार्डली कभी कभार आता होगा। पहले दिन में पाँच कॉल आते थे, अब पाँच हफ्तों में दस हफ्तों में एक आध आ जाए तो बड़ी बात है। तो ये बड़ी कामयाबी मिली। और दूसरा ये, जब ऑपरेशन हफ्ता वसूली किया। कई बार क्या होता है, हम रोज़ खरीदने बेचने की, लेने बेचने की बातें करते हैं, कभी प्रॉफिट होता है कभी लॉस होता है, वो वो एक पार्ट ऑफ लाइफ है। लेकिन कुछ कुछ काम करके आपको हमें भी सेटिस्फेक्शन मिलता है। उनमें से एक ये काम है जो हमने ऑपरेशन मार्केट माफिया में किया, दूसरा काम वो है जो हमने ऑपरेशन हफ्ता वसूली में किया। इसमें ऐसा लगता है कि हाँ, हम जिस कुर्सी पर बैठे हैं, अगर हम जर्नलिज्म कर रहे हैं, उस जर्नलिज्म के जरिए सोसाइटी का, समाज का, देश का अगर कुछ भला कर सकते हैं, कहीं कुछ गलत हो रहा है उसको उजागर कर सकते हैं, तो वो करने की कोशिश हमारी टीम ने की है और उस कोशिश के लिए हमारी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद है। मैं चाहता हूँ न सिर्फ हम सिर्फ खरीदने बेचने, ऊपर नीचे सर्किट ऊपर का नीचे का, आज ये ले लें आज वो चलेगा, इन सबसे बाहर निकलकर अच्छा बिजनेस जर्नलिज्म करें, ये हम सबकी कोशिश होनी चाहिए। और उस कोशिश में हम थोड़ा बहुत अपना योगदान करने का जो प्रयास कर रहे हैं और वो पसंद आ रहा है। सबसे बढ़िया बात है रेगुलेटर्स, फाइनेंस मिनिस्ट्री, ये सब इन बातों को देख रहे हैं और समझ रहे हैं और उन पर एक्शन ले रहे हैं। तो तमाम रेगुलेटर्स का भी मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि वो इन बातों को समझकर संज्ञान ले रहे हैं और उस पर एक्शन ले रहे हैं। तो ये थे आम, आ, आ, जो हमारे एक्शन और जिस पर आ, हमारी पूरी टीम को एक बार फिर से बहुत बहुत बधाई। जी दीप, तो हाँ, हाँ आपका दूसरा सवाल मैं भूल गया जब मैं इस बार इस बारे में सोचा था। जी दीप।
नहीं सर, अब बिल्कुल ऑपरेशन मार्केट माफिया में भी हमने देखा ऑलमोस्ट इमीडिएटली सेबी ने एक्शन लिया था और अब हफ्ता वसूली के बाद भी आरबीआई की तरफ से सख्ती बढ़ती हुई दिख रही है। सर मार्केट पर सवाल था, वीकेंड आ रहा है, एक्सपायरी का सेशन है, उतार चढ़ाव वाला हफ्ता रहा है, किस तरह से समझना चाहिए एक्शन को सर?
देखिए, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ग्लोबल संकेत काफ़ी बेहतरीन है दीप, इसमें कोई डाउट नहीं है। और आ, कल हमने ग्लोबल संकेतों को न्यूट्रल साइड पर रखा था, आज ये ग्लोबल संकेत पॉजिटिव होते हुए भी दिख रहे हैं। तो आपको तेजी करने के लिए दो तीन चीज़ें चाहिए। पहला, ग्लोबल मार्केट स्टेबल हो, मजबूत हो, वो आपको दिख रहा है। दूसरा, एक करेक्शन के बाद हल्के बाजार हो, वो भी हो चुका है। तीसरा, तकनीकी तौर पर बाजार मजबूत हो, वो भी है, जो आज बदलाव हुआ मैं बताऊंगा। और चौथा ये कि आप में रिस्क लेने की कैपेसिटी फिर से आए, डर निकले, हिम्मत आए, और वो भी कल होता हुआ दिखा है, खासतौर से तब जबकि जिन शेयरों में आपको बाजार की गिरावट में सबसे ज़्यादा डर लगता है, अगर वहीं पर खरीदारी हो, मसलन एनबीएफसी, मसलन बैंक्स, तो फिर आपके लिए वो कॉन्फिडेंस लौटने के संकेत कल आते हुए दिखे। तो मुझे लगता है इन चार मजबूत संकेतों के दम पर आप एक्सपायरी की ओर बढ़ेंगे। अब आज एक्सपायरी है तो दो चीज़ों से आप कभी इनकार नहीं कर सकते, थोड़ा उतार चढ़ाव, वो आप चाहे फैशन कर दें या चाहे आमतौर पर होने वाले ये संकेत, और दूसरा लंबा वीकेंड है तो हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग ऊपरी स्तरों से आ सकती है, आनी भी चाहिए, कोई हर्ज नहीं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाजार को यू टर्न लेके बड़े कमजोर होने की तैयारी में, जी नहीं, मजबूती का ट्रेंड है और जब करेक्शन आया, आमतौर पर होता है कि जब करेक्शन आता है तो इतना शार्प और स्विफ्ट होता है कि कॉन्फिडेंस सबका हिलाता है, और इसीलिए हम ये कहते हैं कि आप करेक्शन को एक या दो दिन देखिए। आमतौर पर डेढ़ दिन से ज़्यादा का करेक्शन होता नहीं है और इस बार भी वैसा ही हुआ। पूरे इस बुल रन में कोई दिन ऐसा नहीं गया जब बाजार ने डेढ़ दिन से ज़्यादा का करेक्शन दिया। और पिछली बार तो ऐसा भी हुआ कि दो तीन दिन तो ऐसे निकले करेक्शन के जो आधा आधा दिन के ही हुए। तो इस बार भी ठीक डेढ़ दिन का करेक्शन पूरा करने के बाद आ, मैं आपको कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि बाजार नए लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ रहे हैं, जो आराम से आपको अगले हफ्ते होते हुए नजर आएगा। कोई बड़ी बात नहीं है, आप फिर से लाइफ टाइम हाई चलाएंगे, हाई पर जाएंगे। और बैंक निफ्टी भी थोड़ा सा पिछड़ा हुआ है, लेकिन फिर से अपनी रफ्तार पकड़ने की कोशिश करेगा। तो ओवरऑल सेटअप बहुत बढ़िया है, एक मजबूत एक्सपायरी की तरफ आप बढ़ रहे हैं और जो डेटा बता रहे हैं वो डेटा ये कह रहे हैं कि एक्सपायरी आपकी यहां से ऊपरी स्तरों पर होने की पूरी पूरी संभावना है। जी जी
चलिए, तो मजबूत एक्सपायरी की तरफ हम बढ़ रहे हैं, बाजार में एक्शन भरपूर है और नए हाई की तरफ आप अब नजर लगा सकते हैं। सर, आज के संकेतों की बात करें, उससे पहले जो एक काफी चर्चित स्टॉक रहा है पिछले कुछ महीनों का, उसमें आज एक्शन फिर से दिखेगा। वेदांता यहां पर अपना प्रमोटर हिस्सेदारी बढ़ाने की तैयारी में है ब्लॉक डील के जरिए। जरा इस एक्शन को समझाएं सर, पांच परसेंट की हिस्सेदारी आज ये खरीद सकते हैं।
इंटरेस्टिंग है दीप कि प्रमोटर्स इस लेवल पर आकर अपनी हिस्सेदारी खरीद रहे हैं और वो भी ओपन मार्केट से रिवर्स बुक बिल्डिंग के जरिए। और I am sure कि जिस तरह से इस लोगों ने नब्बे पचानवे रुपए के लेवल्स भी देखे हैं डीलिस्टिंग ऑफर फेल होने के बाद, और अब स्टॉक नॉन स्टॉप वहां से ऊपर आया है, तो उन्हें स्टॉक मिलेगा भी। लेकिन इसमें दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ तो ये कि प्रमोटर्स इन लेवल पर खरीदारी कर रहे हैं, ये एक मैसेज देना चाहते हैं कि हमारा स्टॉक अंडर वैल्यूड है, जो कि उनकी पुरानी थॉट प्रोसेस से बिल्कुल अलग है, जहां पर वो ये कह रहे थे कि हमें डीलिस्टिंग करनी है। अब आप देखिए डीलिस्टिंग ऑफर फेल हुआ और डीलिस्टिंग ऑफर में ये आम राय थी कि 150-160 रुपए तक के लेवल्स प्रमोटर्स देने को तैयार है। इसका मतलब 150-160 रुपए में वेदांता का शेयर प्रमोटर्स को फेयरली वैल्यूड लगता है कि ये तो भाव कम से कम होना ही चाहिए, और अगर डीलिस्टिंग नहीं भी हुई तो हम यहाँ पर स्टेक बढ़ाने को तैयार है। ये वेदांता के प्रमोटर्स की माइंडसेट में बता रहा हूँ। तो नब्बे सौ रुपए जहां पहुंचा वेदांता, अब वहां पहुंचेगा नहीं, वो रॉक बॉटम है। और वहीं पर हमने आपको कहा भी कि ये रॉक बॉटम है, यहीं से खरीदारी कीजिए। और एक भी बार, कल भी आपने ये सवाल पूछा था, तब भी हमने कहा कि वेदांता अभी नहीं बेचना चाहिए। और अब ये दूसरी बार इस बात पर मोहर लग रही है कि वेदांता के प्रमोटर्स मानते हैं 150-160 रुपए की रेंज फेयर वैल्यूएशन, कम से कम फेयर नहीं तो अट्रैक्टिव वैल्यूएशन उनके लिहाज से मानकर चलिए। अब ये लेवल अगर अट्रैक्टिव वैल्यूएशन के हैं तो अच्छे वैल्यूएशन या हाई रेंज किया। अगर आप एलआईसी की माने जो प्रमोटर्स के बाद सबसे बड़ा शेयर होल्डर है, तो वो तीन सौ बीस रुपए का भाव मानकर चलता है वेदांता को। और अगर उन्हें 320 के नीचे वेदांता के डीलिस्टिंग ऑफर में नहीं बेचना है तो जाहिर सी बात है वो 150 160 में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। अगर एलआईसी 150 160 में पार्टिसिपेट नहीं करता तो पाँच परसेंट हिस्सेदारी जो आज प्रमोटर्स को चाहिए वो जाहिर सी बात है उन लोगों की तरफ से आएगी जो लोग या तो डीलिस्टिंग के पहले निचले स्तरों पर खरीद के बैठे हैं या डीलिस्टिंग के बाद जो गिरावट आई है उसमें खरीद कर बैठे हैं, उसमें कुछ फंड्स हो सकते हैं, कुछ इंडिविजुअल्स हो सकते हैं, उनकी तरफ से आज सप्लाई आनी चाहिए। तो मेरा ये मानना है आज जो पाँच परसेंट स्टेक खरीदना चाहते हैं प्रमोटर्स वो तो उनको मिल जाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं अब ये स्टॉक एक सौ तीस, एक सौ बत्तीस रुपए के आसपास, एक सौ पैंतीस रुपए के आसपास एक मजबूत सपोर्ट या बॉटम बना चुका है। तो आपके लिए रिस्क वेदांता में इन्वेस्टर्स के लिए मीडियम टर्म के लिहाज से 130, 135 के नीचे की नहीं है। 150, 160 आज टेस्टिंग जोन है। जाहिर सी बात है किस प्राइस पर कितना स्टॉक कितना जल्दी या कितना देर से प्रमोटर को मिलता है वो देखना इंटरेस्टिंग होगा। हो सकता है एक बार की शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स के लिहाज से प्रॉफिट बुकिंग आए। हमने भी काफी लंबे समय से रिकमेंड किया और अगर 155, 160 रुपए होता है तो एक बार आप चाहें तो प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है, चूंकि बड़ी खबर बाहर आई है। लेकिन लगता है ये कि अगर पाँच परसेंट के ऊपर प्रमोटर स्टेक ले जाते तो उन्हें ओपन ऑफर देना पड़ता, तो वो पाँच परसेंट से थोड़ा सा नीचे रखेंगे। लेकिन कुल मिलाकर यह कि स्टॉक के लिए जो खराब वक्त था वो निकल चुका है। हिंडाल्को के साथ आप वैल्यूएशन कंपेयर करेंगे तो अट्रैक्टिव है। जिस तरह से चांदी में, जिंक में, बाकी मेटल्स में तेजी है, उसके हिसाब से stocks में वैल्यूएशन कम है और शायद डीलिस्टिंग नहीं हुई तो उसमें रिटेल इन्वेस्टर्स को फायदा ही हुआ है। आप देखिए डीलिस्टिंग की जो वक्त जो प्राइस थी 140, उससे ऊपर स्टॉक निकल चुका है और इवेंचुअली अगर प्रमोटर स्टेक बढ़ाने के मूड में है तो और आगे इस स्टॉक में अपसाइड बनेगी। शॉर्ट टर्म में ऊपर नीचे हो सकता है, इसकी संभावना से आप इनकार नहीं कर सकते क्योंकि स्टॉक ने एक अच्छा रनअप दिया है, मार्केट भी भागा है। तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर अगर आप हैं तो एक बार प्रॉफिट बुक करें, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए स्टोरी बढ़िया होती दिख रही है और अगर 130, 135 की रेंज में फिर से स्टॉक आता है तो वो खरीदारी का बढ़िया मौका, वो आज नहीं आएगा, ये मत मान के चलिए कि आज आएगा, इसके भरोसे न रहे। लेकिन इवेंचुअली जैसे कि दो दिन पहले जो मार्केट में फॉल हुआ था 130-32 की रेंज में आया, वहां से घूम गया, तो वहां और जब डीलिस्टिंग ऑफर आया था तब भी मेरे ख्याल से एक सौ बत्तीस पैंतीस रुपए के आसपास हाईएस्ट क्लोजिंग दी थी और इंट्राडे में 140 के आसपास पहुंचा था। तो ये 130 140 की जोन अब बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पर वेदांता में आ गई। तो मेरा ये मानना है अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं बिल्कुल होल्ड करें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। स्टॉक अब भी मुझे लगता है कि इवेंचुअली मार्केट के मूड के साथ दो सौ रुपए तक की तरफ बढ़ सकता है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स या पोजिशनल इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने सही वक्त पर पहले एंट्री किए, आज उछाल में एक बार चाहें तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, सिंपल। तो आप अपनी पोजिशनिंग के हिसाब से देखें, अगर आपका व्यू तीन छह महीने का है होल्ड करें और तीन छह दिन का है, तीन छह घंटे का है तो प्रॉफिट बुक करें।
बिल्कुल, तो वेदांता अच्छी खबर है और अनिल जी ने आपको मुहूर्त trading सेशन के दिन इसे रेकमेंड भी किया था trading पिक के तौर पर। वहां से भी देखिए एक ज़बरदस्त तेजी आ गई, चालीस परसेंट तो वहां से आपको रिटर्न्स दे चुका है, पर अभी भी कन्विक्शन है, थोड़ा उतार चढ़ाव रहेगा, पर एक अच्छा फ्लोर भी मिल गया है अब स्टॉक को, तो नजर रखिए, एक्शन भरपूर रहेगा। चलिए सर फिर एक्शन को आगे बताते हैं, बढ़ाते हैं। बताएं सर आज के संकेत कैसे दिख रहे हैं?
ग्लोबल संकेत पॉजिटिव, एफआईएस के संकेत है न्यूट्रल। देखिए यहाँ मैंने न्यूट्रल किया, ये बदलाव है। आज जो छह संकेत है, छह में से पांच बदले हैं दीप, खाली एक ही संकेत जो नहीं बदला है वो है आपका डीआईएस का, घरेलू फंड का नेगेटिव संकेत है, वो नेगेटिव ही चल रहा है, बाकी सारे संकेत बंद हैं। ग्लोबल न्यूट्रल थे, आज पॉजिटिव हो गए, यानी कि अपग्रेड हुआ है। एफआईएस पॉजिटिव थे, आज न्यूट्रल हुआ है, डाउनग्रेड हुआ है। एफएनओ के संकेत न्यूट्रल थे, पॉजिटिव थे, आज न्यूट्रल हो गए, डाउनग्रेड हुआ है। सेंटीमेंट न्यूट्रल था, पॉजिटिव हो गया, अपग्रेड हुआ है। ट्रेंड न्यूट्रल था, पॉजिटिव हुआ, अपग्रेड हुआ। तो अपग्रेड ज्यादा हुए हैं, उस लिहाज से आज के लिए संकेत बेहतर है। सबसे ज्यादा डेली बेसिस पर जिन दो चीजों की जरूरत होती है आपको तेजी के लिए, वो है सेंटीमेंट और ट्रेंड, वो दोनों ही आपके लिए पॉजिटिव हैं आज के लिए। रेंज आज की सपोर्ट जोन तेरह चार सौ पचास, तेरह पाँच सौ मजबूत सपोर्ट जोन दिन के लिए, तेरह छह सौ पचहत्तर, तेरह सात सौ पचास ऊपरी रेंज। उससे पहले एक जो छोटी रेंज निकल कर आती है वो तेरह पाँच सौ पचास से तेरह छह सौ पचास की निकल कर आती है और उसके बाद ये ऊपरी रेंज होगी आपके लिए। बैंक निफ्टी यहां पर आपके लिए सपोर्ट जोन जो है उनतीस हजार चार सौ पचास, उनतीस हजार छह सौ पच्चीस का है। ऊपरी स्तरों पर तीस हजार दो सौ से तीस हजार तीन सौ पचास की रेंज आगे निकल कर आती है। अब दिन की आपको छोटी रेंज दे दूं, तेरह पाँच सौ पचास, तेरह छह सौ पचास ये दिन की छोटी रेंज है। तेरह पाँच सौ से तेरह छह सौ पचहत्तर ये दिन की मीडियम रेंज के तौर पर रखिए और तेरह चार सौ पचास से तेरह सात सौ पचास ये बड़ी रेंज है दिन की जिस पर आपको फोकस करना है दीप। बैंक निफ्टी के लिए उनतीस हजार छह सौ पच्चीस, तीस हजार पचास ये दिन की छोटी रेंज, उनतीस चार सौ पचास से तीस दो सौ दिन की मीडियम रेंज और उनतीस हजार दो सौ से लेकर तीस हजार तीन सौ पचास ये दिन की बड़ी रेंज निकल कर आती है जिस पर आपको फोकस करना है। तो आज के लिए लेवल्स, रेंज, सपोर्ट, रेजिस्टेंस बहुत क्लियर है, इसलिए आज दो दो रेंज देने की जरूरत नहीं पड़ी। नहीं तो आमतौर पर वायदा कारोबार की एक्सपायरी हो, लंबा वीकेंड हो, तो एक से काम नहीं चलता दीप, दो दो रेंज देनी होती है, लेकिन फिर भी आज एक ही रेंज से काम हो गया। जी दीप।
चलिए बढ़िया, तो एक ही रेंज से काम निकल कर आ रहा है और जैसे कि अनिल जी कह रहे थे सेटअप तो पॉजिटिव है, ट्रेंड और सेंटिमेंट दोनों ही बदल कर अब पॉजिटिव हो गए हैं। सर पोजीशनिंग के हिसाब से क्या संकेत लेने चाहिए जहां तक एफआईएस का सवाल है, पीसीआर का सवाल है?
एफआईएस के डेटा थोड़े विस्तार से मैं आगे डिस्कस करूंगा। फिलहाल ये बता दूं आपको कि उनहत्तर परसेंट से छियासठ परसेंट एफआईएस ने अपनी इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन तीन परसेंट से घटाई है, थोड़ा सा नेगेटिव है। पुट कॉल रेशियो बढ़कर आया है लेकिन कंफर्टेबल है, एक पैंतालीस पर दिक्कत वाली बात नहीं है। विक्स फिर से सात परसेंट घटा है, ये बड़ा पॉजिटिव है। जिनकी तेजी की पोजीशन है उनको दिन के लिए स्टॉप लॉस रखना है तेरह हजार पाँच सौ का, बाद में इस स्टॉप लॉस को खींचकर तेरह पाँच सौ पचास कर लें। क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस थोड़ा दूर दे रहा हूं तेरह चार सौ पचास का, ताकि आपका ट्रिगर ना हो। बैंक निफ्टी इंट्राडे में स्टॉप लॉस उनतीस हज़ार चार सौ पचास का है, क्लोजिंग बेसिस पर उनतीस छह सौ, उनतीस छह सौ के नीचे बंद हो तो आप निकल जाएं। शॉर्ट पोजीशन अगर है, होनी तो नहीं चाहिए। कल स्टॉप लॉस ट्रिगर हो चुका है शॉर्ट वालों का तेरह पाँच सौ पचास के ऊपर, और आपको याद हो दो दिन से हम लगातार कह रहे हैं तेरह पाँच सौ पचास के ऊपर बंद हो फिर से फुल फ्लेज तेजी में आ जाइए, और बैंक निफ्टी तीस दो सौ के ऊपर बंद हो फुल फ्लेज तेजी में आ जाइए। हालांकि बैंक निफ्टी कल तीस दो सौ के ऊपर बंद नहीं हुआ, लेकिन बैंक निफ्टी को वही करना है जो निफ्टी करेगा, पीछे पीछे चलेगा। और निफ्टी अगर तेरह पाँच सौ पचास से अच्छा खासा पचास पॉइंट ऊपर जाकर बंद हो रहा है, मेरे लिए करेक्शन पूरा होकर बाजार फिर से नए लाइफ हाई की तरफ बढ़ रहे हैं, ये एकदम साफ है। तो करेक्शन पूरा कर चुके हैं बाजार, ये आप मानकर चलें। और ऐसे में तेरह हजार सात सौ अब आपका अगला स्टॉप लॉस होना चाहिए अगर आपको रखना है। अब आपके रिस्क पे तेरह छह सौ पचास भी रख सकते हैं, ज़्यादा सेफ रखना है तेरह सात सौ रख लीजिए, लेकिन शॉर्ट रहने का मतलब नहीं है, कोई सेंस नहीं है, क्योंकि बाजार ने जिस तरह की रिकवरी और जिस तरह से आपको यू टर्न दिखाया। बैंक निफ्टी इसलिए मैं छोटा स्टॉप लॉस दे रहा हूं दीप, तीस हजार पचास का इंट्राडे भी और क्लोजिंग भी। वैसे क्लोजिंग पे आप चाहें और सेफ्टी वाला तीस दो सौ रखिए, लेकिन मेरे हिसाब से तीस हजार पचास भी सफिशिएंट है, रख लीजिए स्टॉप लॉस। और आज की क्लोजिंग एक्सपायरी के दिन वाली भी है और वीकली क्लोजिंग भी है, दो है, इसलिए स्टॉप लॉस ज़्यादा बड़े मत रखिए, छोटे रखिए, ज़्यादा ठीक रहेगा। जी दीप।
बिल्कुल, तो ये है आपके लिए सेटअप और एग्जिस्टिंग पोजीशंस पर किस तरह से आपको स्टॉप लॉस रखना है ये इंपॉर्टेंट रहेगा। नई पोजीशंस बताएं सर, फिर कैसे बनानी चाहिए?
नई पोजीशन निफ्टी खरीदे तेरह हजार पाँच सौ के स्टॉप लॉस के साथ, तेरह हजार छह सौ पचास का आपका पहला टारगेट, छह सौ पचहत्तर, सात सौ, इस रेंज में कहीं कहीं आप शुरुआत करेंगे बाजार में तेरह छह सौ पचास से तेरह सात सौ की रेंज में, और उसके बाद तेरह हजार सात सौ पचास, तेरह हजार सात सौ पचहत्तर फाइनल टारगेट बनकर आता है निफ्टी का। जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं तेरह छह सौ पचहत्तर के बाद से सोचना शुरू कर सकते हैं। शॉर्ट करने के लिए सही जगह दीप तेरह सात सौ पचास है, लेकिन अब तेरह सात सौ पचास तक पहुंचेगा या तेरह सात सौ से घूमेगा, ज़्यादा बेहतर होगा आप तेरह हज़ार सात सौ, तेरह हज़ार सात सौ पचास की रेंज में शॉर्ट करने का सोचें। स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आपका तेरह हज़ार आठ सौ का होना चाहिए। अब तक का लाइफ टाइम हाई तेरह हज़ार सात सौ सतहत्तर है, उसके पार होने के बाद शॉर्ट रहने में कोई समझदारी है नहीं, लेकिन हाँ एक बार उसके आसपास आपको शॉर्ट जरूर करना चाहिए। तो तेरह हज़ार सात सौ के ऊपर से मूड बनाना शुरू करें और तेरह सात सौ पचास तक आप शॉर्ट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और नीचे की तरफ आपका टारगेट जो बनेगा तेरह हज़ार छह सौ पच्चीस, तेरह हज़ार छह सौ और तेरह हज़ार पाँच सौ पचास तक मैक्सिमम आ सकता है, उसके लिए आपको रखनी है तैयारी। ये तो बात हुई निफ्टी की। अब आइए बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी खरीदिए उनतीस चार सौ पचास, उनतीस छह सौ पच्चीस की रेंज में। उनतीस चार सौ का आपका छोटा स्टॉप लॉस होगा। उनतीस सात सौ, उनतीस आठ सौ पचहत्तर, उनतीस नौ सौ पचास, इस तीन टारगेट के लिए आपको उस रेंज में खरीदारी करनी है। लेकिन संभावना पूरी है इस बात की कि उस रेंज में आपको मौका मिलेगा नहीं, कम से कम शुरुआत में तो नहीं। तो फिर जो एग्रेसिव ट्रेडर हैं बैंक निफ्टी खरीदना चाहते हैं उनके पास दूसरा रास्ता है और वो है सीधा उनतीस हज़ार छह सौ के स्टॉप लॉस से एंट्री कर लेने का, खरीद लेने का। उनतीस छह सौ का स्टॉप लॉस, उनतीस नौ सौ पचास, तीस हज़ार पचास, तीस हज़ार दो सौ और तीस हज़ार तीन सौ पचास, ये चार टारगेट आप ऊपर के रखें जिनके लिए आपको बैंक निफ्टी में खरीदारी करनी है। तो ज़्यादा संभावना यही रहेगी कि आपको मौका नीचे नहीं मिलेगा और ऐसे में आप उनतीस छह सौ के स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी कर लें, ये ज़्यादा बढ़िया होगा ताकि आपकी एंट्री हो जाए, नहीं तो आप देखते रह जाएंगे। जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं बैंक निफ्टी, उनको बेचना है तीस हज़ार दो सौ, तीस हज़ार तीन सौ पचास की रेंज में। वो रेंज सेफ है, अच्छी है, जहां पर आपको बिकवाली भी करनी चाहिए। और वहां पर अगर आप बिकवाली करते हैं तो तीस हज़ार चार सौ का आपको स्टॉप लॉस लगाना है। नीचे की तरफ का जो टारगेट होगा वो होगा तीस हज़ार पचास का, उनतीस नौ सौ पचास, उनतीस आठ सौ पचहत्तर और उनतीस सात सौ पचास। इन लेवल्स के लिए आपको बिकवाली भी करनी चाहिए। तो ये है आपके लिए खरीदारी और बिकवाली की राय दीप इन तमाम शेयरों पर। तमाम
बिल्कुल सर, और आपने बताया कि अग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए खरीदारी के भी मौके रहेंगे बैंक निफ्टी में। अच्छा सर, एक बात बताएं, कल जो आपने राय भी दी थी कि थोड़ा high risk high beta names आपको एक्शन में दिखेंगे और हमने देखा भी फाइनेंशियल्स में ये एक्शन रहा, क्या आज भी वैसा ही एक्शन दिखेगा? और क्या बैंक निफ्टी की अंडर परफॉर्मेंस थोड़ी कम होगी, थोड़ी लीडरशिप आ सकती है बैंक निफ्टी से?
लीडरशिप की मैं अभी उम्मीद नहीं कर रहा दीप, लेकिन हाँ ये चलेंगे अभी भी इनमें। देखिए, पहला लेग जो शॉर्ट कवरिंग का था एनबीएफसी में और कमजोर बैंक्स में कल हो गया और उसको हमने सही वक्त पर पकड़ा था कि कोई आरबीएल, कोई आईबुल हाउसिंग और कोई आ, आ, ये सारे जो एनबीएफसी, पीरामल, ये सारे चलेंगे, श्रीराम ट्रांसपोर्ट, चोला वगैरह। तो एनबीएफसी और छोटे बैंक्स में एक खरीदारी का, एक शॉर्ट कवरिंग का दौर था, वो कल हुआ। आज रिपीट होगा, फिर से आएगा। ये बाय ऑन डिप्स है, बैंक्स भी और एनबीएफसी भी, इनको खरीदना है। अभी इनके लिए बेचने का या शॉर्ट करने का वक्त नहीं आया, अभी भी उतना नहीं चले, लेकिन कल जितनी रफ्तार दिखाएंगे ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि आप इंडेक्स में कहां से वजन आते हुए देखेंगे। अगर कोई दूसरे तैयार हो गए, मसलन आईटी, मसलन मेटल्स, मसलन सीमेंट, ये तैयार हो गए तो इनकी जरूरत नहीं है बैंक की। देखिए, अल्टीमेटली इंडेक्स को बढ़ना है, निफ्टी को बढ़ना है। निफ्टी को बढ़ने के लिए कोई ना कोई सेक्टर चाहिए। तो आज मुझे तीन चार सेक्टर तैयार होते हुए दिख रहे हैं, मुझे मेटल तैयार होते दिख रहे हैं, आईटी तो मजबूत है ही है, आईटी गिरेगा नहीं, चले ना चले, और चल जाए तो और भी अच्छा है क्योंकि कल आईटी ने आपको लीडरशिप दे दी। सीमेंट चली जाएगा, थोड़ा बहुत वहां पर एक्शन है, ऑटो हो सकता है रफ्तार पकड़ ले वापस। तो अगर इन सेक्टर्स ने सहारा दे दिया तो फिर बैंक्स की जरूरत क्या है आपको, करेक्ट? तो हो सकता है फिर उस हिसाब से बैंक थोड़ा ठंडा रहे, सेकंड हाफ में चले, लेकिन क्लियर कट है इनमें करनी खरीदारी है। बैंक्स और एनबीएफसी अभी भी स्टीम बाकी है। तीस दो सौ तीस तीन सौ पचास आना चाहिए। अब आज आता है या अगले हफ्ते आता है, यही देखने वाली बात है। जी दीप। और इसके अलावा मीडिया, मेटल्स, आईटी आज तीन सेक्टर मैंने चुने हैं तीनों ही सेक्टर मैंने चुने आज पॉजिटिव के तौर पर।
बिल्कुल, तो
जी
बिल्कुल, तो bank Nifty as an index perform करेगा, पर उसमें कुछ हाई बीटा फाइनेंशियल्स पर नजर रखिए, मीडिया stocks पर नजर रखिए, मेटल्स आईटी यहाँ पर भी एक्शन भरपूर रहेगा। वायदा कारोबार कोई आ, में बदलाव जरूर आते हुए दिखा है सर। कैनरा बैंक, पीएनबी ये बैन में बने रहेंगे, पर सन टीवी और सेल ये बैन से बाहर आते हुए देखें तो लिस्ट हाफ हो गई। तो जो आपका एक और तेजी का ट्रिगर था कि वायदा कारोबार से जब बैन से बाहर आते हैं स्टॉक तो भी बाजार का मूड और अच्छा आता है, वो भी इफेक्टिव दिख रहा है सर। आ, अच्छा ये बताएं सर, एफ आई एस का डेटा आपने बोला था थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाए, किस तरह से समझें सर, खरीदारी आ रही है और कहां से आ रही है ये समझाएं।
दीप, कल के डेटा एफ आई के क्वालिटी वाइज उतने अच्छे नहीं हैं। जो कल सुबह मैं आपको कह रहा था कि डेटा छोटा है, छोटे हैं, लेकिन क्वालिटी के हिसाब से बहुत अच्छे थे कल के डेटा। आज डेटा छोटे भी हैं और क्वालिटी के हिसाब से इतने अच्छे भी नहीं हैं। वो क्यों मैं बता दूं आपको। पहली चीज़ तो 536 करोड़ की एफ आई ने खरीदारी की है और उसके सामने बिकवाली की है 1300 करोड़ की घरेलू फंड ने। तो घरेलू फंड ने काफ़ी ज़्यादा बेचा है comparatively, point number one. Point number two, 1378 crore के इंडेक्स फ्यूचर्स एफ आई ने बेचे, जो कि बड़ी बिकवाली है आ, बाकी आंकड़ों को देखते हुए। स्टॉक फ्यूचर्स सिर्फ 190 करोड़ के खरीदे, तो stocks में जो खरीदारी है वो लगभग लगभग 725 करोड़ की है और सामने 1375 करोड़ की इंडेक्स में बिकवाली, तो आंकड़ा बिकवाली का थोड़ा सा बढ़ा है। एफ आई की लॉन्ग पोजीशन घटकर आई है तीन परसेंट छियासठ परसेंट। तो कल की तेजी में एफ आई ने थोड़ी इंडेक्स में प्रॉफिट बुकिंग की है दीप, ये संकेत आप पढ़िए। तो थोड़ा सा हाथ के अब सी वैसे एक दो दिनों में कुछ होता नहीं है, आप ये मान के चलिए, और अभी भी डेटा मजबूती है, लेकिन थोड़ा सा हाथ खींचा है। इसकी एक बड़ी वजह यह हो सकती है कि छुट्टियों के मूड में आ गए हों, है ना। आखिरी आठ दस दिन में जनरली काम कम होता है, जनरली फंड में छुट्टियों पर जाना शुरू कर देते हैं, कोई कब जाता है कोई कब जाता है, सबका अपना अपना हिसाब किताब है। तो वो एक हो सकता है कि अगले आठ दस दिन आपको थोड़ा सा एक्शन कम होता हुआ दिखे, वॉल्यूम्स कम होते हुए दिखे, एफ आई का पार्टिसिपेशन कम आए, तो उससे आपकी रफ्तार धीमी पड़ेगी, यू टर्न नहीं ले लेंगे। ये डेटा हल्के से आ, मतलब पहले जितने मजबूत नहीं है, मैं ये भी नहीं कह रहा कि कमजोर है या खराब है, मैं कह रहा हूं कल जितने मजबूत नहीं है, तो थोड़ी सी रफ्तार धीमी हो सकती है, इसके अलावा कुछ नहीं। बस ये आपके लिए एफ आई के डेटा। जी दीप,
रफ्तार धीमी पड़ सकती है पर क्वालिटी अभी भी बरकरार है, मोमेंटम अभी भी है, थोड़ा उतार चढ़ाव के लिए तो तैयार रहना ही पड़ता है। आ, सर वायदा कारोबार के लिहाज से कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि वीकली एक्सपायरी भी है?
तेरह छह सौ दीप, ऐसा लग रहा है कि इसके नीचे एक्सपायरी होनी नहीं चाहिए। रीजन बताऊं, पहली चीज तो ये कि आपको सपोर्ट का है, आपको एक चीज समझ में आ जानी चाहिए, सपोर्ट का है तो आपको पता है कि रिस्क क्या लेकर चल रहे हैं। तेरह पाँच सौ के नीचे बाजार नहीं जाएगा, ये आप मानकर चल सकते हैं। उन्नीस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट पुट में बनाए, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट किसी एक स्ट्राइक प्राइस पर किसी ऑप्शन में बनाए तो वो तीस तेरह हजार पाँच सौ के पुट ऑप्शन पर उन्नीस लाख शेयरों का कुल मिलाकर 30 लाख शेयर मजबूत सपोर्ट। तो आप एक्सपायरी भूल ही जाइए, उसके नीचे नहीं होगी, 100 पॉइंट वहां से ऊपर है और गैप से खुल जाएंगे। उसके बाद तेरह छह सौ आपके लिए इमीडिएटली सपोर्ट के तौर पर सामने आ जाएगा। क्यों? क्योंकि 22 लाख शेयर तेरह हज़ार छह सौ के कॉल्स पर हैं और जैसे ही ये इसके ऊपर निकला, ये कॉल राइटर्स परेशान होंगे कि हम शॉर्ट हो गए, हम शॉर्ट हो गए। तेरह सात सौ हल्की रुकावट का लेवल है जहां 38 लाख शेयर कॉल्स में। तो इनिशियली जो आपकी रेंज बनेगी बाजार के लिए वो बनेगी डीप तेरह हज़ार छह सौ, तेरह हज़ार सात सौ पचास। इस रेंज को तोड़ना मुश्किल होगा, तोड़ा तो फिर तेरह पाँच सौ पचास, तेरह सात सौ पचास ये आज के दिन की फाइनल रेंज है। इस 200 पॉइंट की रेंज में आप वक्त बिता देंगे और उससे पहले तेरह छह सौ, तेरह सात सौ। वायदा कारोबार के डेटा बहुत कम ऐसे क्रिस्टल क्लियर आते हैं, वो भी एक्सपायरी के दिन। तो मेरे लिए बहुत साफ डेटा है, तेरह छह सौ, तेरह सात सौ शुरुआती रेंज। इसके बाहर निकले तो 50-50 पॉइंट और गिन लो, तेरह पाँच सौ पचास, तेरह सात सौ पचास, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं। ये आज का पूरे दिन का डेटा मैंने आपको दे दिया, यही रेंज बाजार रेस्पेक्ट करने की पूरी तैयारी करेगा। बैंक निफ्टी उनतीस पाँच सौ पे मजबूत सपोर्ट, 9 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट और तीस हजार पर 9 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट कॉल्स में, तो उनतीस पाँच सौ तीस हजार ये बैंक निफ्टी की परफेक्ट रेंज है। 50 पॉइंट इधर उधर गिन लीजिए, 50 पॉइंट का बैंक निफ्टी में आप प्लीज मुझे मार्जिन ऑफ एरर दे दीजिए, क्योंकि बैंक निफ्टी में एग्जैक्ट लेवल वो, वो भागता है गिरता है तो 25-50 पॉइंट देखता नहीं है, इसलिए ब्रॉड रेंज उनतीस पाँच सौ तीस हजार, इसके किसी एक और बार निकला तो 200 से 300 पॉइंट का मूव ये आपको बैंक निफ्टी में मान के चलना है। डेटा यहां भी एकदम क्रिस्टल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। जी दीप,
ले तो डेटा अच्छा निकल कर आ रहा है, लेवल्स मजबूत हैं, नजर रखिए और आज का एक्शन भरपूर होगा, ये भी हमारी नजर रहेगी। आ, थोड़ी देर में चर्चा करेंगे अनिल जी के साथ, जो आज नई लिस्टिंग होने वाली है मिसेस बेक्टर्स की, आ, उस पर भी जानेंगे अनिल जी की सलाह, किस तरह से लिस्टिंग हो सकती है, क्या करना चाहिए लिस्टिंग गेन के बाद आपको, आ, बस कुछ ही देर में उस पर भी चर्चा करेंगे। पर उससे पहले बता देते हैं कौन से stocks हैं हमारी फोकस लिस्ट में और नजर कहाँ है ब्रोकरेजेस की। हमारे साथ हमारी पूरी रिसर्च टीम तैयार है, वरुण, कुशल और साथ ही आशीष। बताएं वरुण, आपसे शुरुआत करते हैं।
हम्म।
गुड मॉर्निंग, आज के ट्रिगर्स और खबरों वाले stocks कौन से?
देखिए, आज का सबसे बड़ा ट्रिगर तो एनआईटी की बोर्ड बैठक है, तो बायबैक के ऊपर ऐलान करेंगे कि कितने पे बायबैक आने वाला है।
जी
और हमारी जो एक्सक्लूसिव रिसर्च है उसमें तो हमने आपको बता ही दिया है कि 225 से 240 के बीच में बायबैक आएगा। तो ये एक स्टॉक है जिस पे आपकी नज़र होनी चाहिए। इसके अलावा एंटनी वेस्ट हैंडलिंग सेल तीसरे दिन आईपीओ जो है करीब करीब 15 गुना भर चुका है। इसके अलावा जो डिश टीवी डेन नेटवर्क जैसे जो काउंटर्स है उन पे आपकी नज़र होनी चाहिए, क्योंकि डीटीएच सेवाओं के लिए नए नियम जो है उसको कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है और डीटीएच सेवा में 100% एफडीआई के नियमों में बदलाव किया गया है। लाइसेंस की अवधि और फीस देने में भी, फीस देने की जो नियम है उसमें भी बदलाव किए गए हैं। लाइसेंस 10 साल के बदले अब 20 साल के लिए दिए जाएंगे। 10 साल से 10 साल के बाद इसको आपको रिन्यू करना होगा। लाइसेंस की 10% की जो फीस थी उसको घटा के अब 8% कर दिया गया है। तो ये कुछ बड़ी नियम है जो बदले गए हैं इस पूरे सेक्टर के लिए, उसका इम्पैक्ट देखने मिलेगा। रेस्टोरेंट्स और होटल स्टॉक जो है उनको अपने नज़र पर रखें, क्योंकि महाराष्ट्र ने इस सेक्टर को एक बड़ी रिलीफ दी है। दरअसल महाराष्ट्र में होटल और रेस्टोरेंट इंडस्ट्री को एक बड़ी राहत देते हुए महाराष्ट्र सरकार ने एक्साइज लाइसेंस फीस जो है उसमें 50% की कटौती की गई की है और इस साल करीब 15% के आसपास की एक्साइज लाइसेंस फीस जो है उसमें बढ़ोतरी का पहले बात की जा रही थी, उसको वापस ले लिया गया है। तो ये दोनों का इम्पैक्ट जो है आपको इन, इस पूरे सेक्टर पे देखने मिलेगा। इसके अलावा एक एक्सक्लूसिव खबर है Zee Business की एमएसटीसी को लेके। यहाँ इस कंपनी की एक बहुत बड़ी री रेटिंग जो है वो हो सकती है, क्योंकि कंपनी को ई कॉमर्स से जुड़े काफ़ी सारे बड़े ऑर्डर मिलने के लिए पूरी तैयारी है। सरकार के लिए ई टेंडर्स और ई ऑक्शन करवाएगी ये कंपनी। एसेट्स की बिक्री और खरीद से जुड़े ऑक्शन करवाने वाली है। साथ ही साथ फसलों को बेचने के लिए किसानों और खरीदारों को भी जोड़ेगी ये। एमएसटीसी को व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी बेस से भी बहुत बड़ा फायदा होगा, क्योंकि मेरे ख्याल से इनका तो महिंद्रा महिंद्रा के साथ टाई अप है इस पूरे इसके लिए। इसके अलावा वेदांता यहाँ पे नज़र रखिए, क्योंकि प्रमोटर्स यहाँ करीब पाँच परसेंट हिस्सा खरीदने वाले हैं, 150 से 160 का भाव रखा गया है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टॉक होगा जहाँ पे आज आपको नज़र रखनी है।
बिल्कुल, तो ढेर सारी खबरें हैं जहां पर रखनी है नजर। Zee Business की एक्सक्लूसिव खबर भी आपके लिए आते हुए एक्शन भरपूर रहेगा। कुशल, आप बताएं, गुड मॉर्निंग, कौन से stocks हैं आपके पास?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। और यहाँ पर कोल इंडिया सबसे पहले इस पर आपको फोकस रखना होगा, क्योंकि एक फरवरी से कोल इंपोर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम जो है वो सरकार लागू करेगी। तो जो घरेलू कोल उत्पादक है उनके लिए थोड़ी सी जो है पॉजिटिव न्यूज़ ये आती हुई नजर आ रही है, क्योंकि कोल इंपोर्ट करने के लिए अब ऑनलाइन जानकारी देनी होगी। तो जो भी इंपोर्टर्स हैं अब उनके लिए एक स्ट्रिक्ट रेगुलेशन आता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से जो डोमेस्टिक कोल मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके लिए पॉजिटिव न्यूज़ का डेवलपमेंट है। साथ ही टाटा कम्युनिकेशंस यहाँ पर आपको नजर रखनी है, क्योंकि कंपनी की जो विदेशी सब्सिडियरी है उन्होंने ओएसिस स्मार्ट सिम के साथ ट्रांजैक्शन पूरा कर लिया है और इस ट्रांजैक्शन पूरा करने के बाद आ, करीब कंपनी की जो है 58.1 परसेंट हिस्सेदारी हो जाएगी। तो यहाँ पर भी आपको नजर रखना होगा। साथ ही भारत फोर्ज है, यहाँ पर आपको जो है फोकस बनाए रखना है, क्योंकि कंपनी की जो जर्मन सब्सिडरी कंपनियां हैं उन्होंने जर्मनी के जो नेशनल कंपटीशन रेगुलेटर है दो प्रोसीडिंग्स पर जो है ये मामला चल रहा था तो उसको अब सेटल कर लिया है। और ये मामला 2004 से 2018 के बीच का है, एंटी ट्रस्ट इन्वेस्टिगेशन चल रही थी और अब समझौते के तहत करीब 288 करोड़ रुपए अगले पांच सालों में चुकाने होंगे। पर इंपॉर्टेंट इसके लिए ये है कि ये जो मामला है ये सुलझता हुआ दिखा है। साथ ही वोडाफोन आइडिया जो है वो फोकस में रहेगा, क्योंकि वोडाफोन आर्बिट्रेशन मामले में सरकार की जो पुनर्याचिका आनी है सिंगापुर कोर्ट में वो अभी भी सरकार जो है उस पर अनिश्चित है। और रूल के हिसाब से जब 24 सितंबर को ये फाइल किया गया था तो तीन महीनों की अवधि के भीतर यानी कि आज जो है ये इनकी आखिरी तारीख है टेक्निकली अगर आप डेडलाइन को माने तो। साथ ही बल्क डील्स है मेरे पास, जिसमें स्नोमैन लॉजिस्टिक्स, यहाँ पर अदानी लॉजिस्टिक्स ने करीब साढ़े ग्यारह लाख शेयरों की बिकवाली की है तिरपन रुपए प्रति शेयर के भाव पर। तो लगातार जो है अदानी लॉजिस्टिक्स बिकवाली करता जा रहा है स्नोमैन लॉजिस्टिक्स में। और फाइलाटेक्स इंडिया, इनके लिए पॉजिटिव न्यूज है क्योंकि प्रमोटर ने 22 दिसंबर को करीब पांच लाख शेयरों की खरीदारी की है। और तीन और इनसाइडर ट्रेड्स हैं जो नेगेटिव फंड एक्शन है या प्रमोटर एक्शन है। ग्रेट ईस्टर्न शिपिंग, यहाँ पर प्रमोटर गोपाल मुलजी ने 21 से 22 दिसंबर के बीच करीब 15,000 शेयरों की बिकवाली की है।
साथ ही ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक में भी प्रमोटर ने 18 दिसंबर को 45,000 शेयर बेचे हैं और अंत में मेजेस्को, यहाँ पर प्रमोटर ने 17 से 18 दिसंबर के बीच भी कुल करीब करीब 35 लाख शेयरों की यहाँ पर भी बिकवाली की है।
ओके, तो कुछ खबरों वाले शेयर्स आपके लिए और इस बीच एक बार औरोबिंदो पर भी नजर डालते हैं, ब्रोकरेजेस पर जाएं उससे पहले अभी अभी खबर आ रही है कंपनी की तरफ से और कोरोना वैक्सीन को लेकर बड़ी खबर है। कोवैक्स के साथ इन्होंने एक्सक्लूसिव अग्रीमेंट करा है कोरोना की वैक्सीन के डेवलपमेंट और कमर्शियलाइजेशन के लिए। ये वैक्सीन का एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट और बिकवाली औरोबिंदो करेगी इंडिया में और बाकी के जो यूनिसेफ देश हैं उनके लिए। तो बड़ी खबर आती हुई औरोबिंदो के लिए, कल हमने इस स्टॉक पर एक्शन भी आते हुए देखा था और अभी अभी ये खबर आई है कि एक एक्सक्लूसिव एग्रीमेंट है कोवैक्स के साथ कोरोना वैक्सीन के डिस्ट्रीब्यूशन और साथ ही कमर्शियलाइजेशन को लेकर। फिलहाल जो कोवैक्स के क्लिनिकल ट्रायल्स हैं वो चल रहे हैं, फेज टू और फेज थ्री क्लिनिकल ट्रायल आने वाले क्वार्टर में शुरू होंगे एशिया, लैटिन अमेरिका और यूएसए। तो अभी फाइनल डेवलपमेंट के लिए थोड़ा समय है, पर उससे पहले एक्सक्लूसिव अग्रीमेंट औरोबिंदो ने इनके साथ साइन कर लिया है, तो यहाँ पर भी हमारी नजर रहेगी। पर आइए चलते हैं आशीष के पास और जान लेते हैं आज ब्रोकरेजेस का क्या कहना है एफआईआर में। गुड मॉर्निंग आशीष, बताएं आज की रिपोर्ट्स कौन सी हैं?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। सबसे ज़्यादा फोकस आज जो है सीमेंट stocks पर देखने को मिलेगा, खासतौर पर एसीसी और अंबुजा सीमेंट्स। यहाँ पर ब्रोकरेज हाउस जेफरीज की रिपोर्ट आते हुए दिखी है और यहाँ पर कहीं ना कहीं बाजार एक कंसर्न लगा रहा था कि इनके टेक्नोलॉजी नो हाउ चार्जेस जो होते हैं करीब एक प्रतिशत है फिलहाल, एक, एक प्रतिशत से बढ़ सकते हैं। हालांकि कल खबर आते हुए दिखी थी कि ये एक प्रतिशत पर बरकरार रहेंगे, तो कहीं ना कहीं एक जो ओवर आएंगे वो खत्म होते हुए नजर आए। एसीसी पर जो है जेफरीज खरीदारी की राय को बरकरार रखे हैं, बाईस सौ का लक्ष्य दिया है, पंद्रह सौ अस्सी जो है कल की क्लोजिंग है। वहीं अंबुजा सीमेंट पर देखिए खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, तीन सौ तीस का लक्ष्य दिया है, दो सौ सैंतीस जो है कल की क्लोजिंग है। और ये करें कि ये दो स्टॉक जो है सीमेंट स्पेस में इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद आते हैं। इसके अलावा भारत फोर्ज जहां पर खबरें भी है, मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट है, अंडरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, तीन सौ इकतालीस के लक्ष्य के लिए नीचे का लक्ष्य दिया है, पाँच सौ अड़तीस कल की जो क्लोजिंग है। और ये कह रहे हैं कि वैल्यूएशन अगर आप देखें तो मौजूदा हिसाब से थोड़े से महंगे नजर आते हैं, जिसके चलते इन्होंने अंडरवेट की रेटिंग दी है। आखिरी रिपोर्ट है साइंट पर मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट है, अंडरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है और यहाँ पर भी देखिए करंट मार्केट प्राइस से काफ़ी नीचे का लक्ष्य दिया है, चार सौ रुपये का, वहीं पाँच सौ बीस रुपये की कल की क्लोजिंग है। और मान रहे कि एफ आई ट्वेंटी थ्री तक अगर आप देखें तो अर्निंग्स में कोई ये खास अपग्रेड एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, जिसके चलते इन्होंने अंडरवेट की रेटिंग दी है।
ओके, तो ये है वो तमाम रिपोर्ट्स जिन पर रखिए आप फोकस और आज एक्शन भी रहेगा। एक्शन की करते हैं शुरुआत हमारे सारे experts के साथ और आज हमारे experts तैयार है आपको सेंटा पिक्स देने के लिए।
गुड मॉर्निंग आप सभी को, शुभकामनाएँ क्रिसमस की और नया साल की तैयारी अब हो रही है, तो उम्मीद करते हैं कि आज फिर से एक बढ़िया एक्शन वाला दिन रहेगा। तो करिए शुरुआत बंसल जी। आ क्या बात है, नहीं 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 बंसल जी नहीं, प्रोग्राम कैंसिल, रुकिए रुकिए। ऑड मैन आउट हमारे सबके बीच में जो एक बहुत ही क्यूट से लग रहे हैं कुणाल जी सेंटा कैप में, तो पहले कुणाल जी के साथ शुरुआत करेंगे। कुणाल जी, मतलब आपकी उम्र ही पंद्रह बीस साल कम हो गई ये कैप लगाती।
अनिल जी, सबसे पहले आपको, दीपांशु को, अनिल जी सारे दर्शकों को, पैनलिस्ट को मेरी ओर से मेरी क्रिसमस अनिल जी। और मैं उम्मीद करता हूं कि देखिए जैसा 2020 रहा वैसा 2021 बिल्कुल भी नहीं रहेगा और 2021 में हम लोग बाहर घूम फिर पाएंगे, एक दूसरे से मिल पाएंगे और उत्सव मना पाएंगे। तो अनिल जी ये शुभकामनाएं हैं मेरी। और अनिल जी सेंटा पिक मेरी और राकेश जी की आज फिर से ज्वाइंट है और ये भी अनिल जी बातचीत हमारी चल रही है, तो एक बहुत जबरदस्त स्टॉक हम दोनों ने आइडेंटिफाई किया है।
वाह, ओके,
स्टॉक का नाम है Anil ji C, C D S L. C D S L stock है जो कि मैंने और राकेश जी ने दोनों ने आइडेंटिफाई किया है। बहुत ही शानदार चार्ट पैटर्न है, लगातार स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहा है। ये हमारी सेंटा पिक है, यानी कि इसको आप थोड़े लंबे समय के लिए रखेंगे। बहुत बड़ा आउट परफॉर्मेंस देखने को मिला है पहले भी, आगे भी मिलेगा। सीडीएसएल खरीदें। ओवर टू राकेश जी।
अनिल जी, बेहतरीन टेक्निकल रुझान है सीडीएसएल का और इस पे खरीदारी की राय है। 503, 503 का स्टॉप लॉस है, 526 पहला टारगेट है, 533 दूसरा टारगेट है और सीडीएसएल हमारा सेंटा पिक है। इसके साथ साथ आपको, दीपांशु को, Zee Business के सारे पैनलिस्ट और सारे व्यूअर्स को मैरी क्रिसमस।
बिल्कुल, तो आप सबको भी शुभकामनाएं। आइए वागले साहब बताएं आपकी सेंटा pick.
Anil ji good morning, Deepanshu good morning. मेरी तरफ से भी सारे लोगों को मेरी क्रिसमस। मेरी पिक वही है जो मैंने कल कवर की थी। पैटर्न वाइज मैं बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हूँ। राउंडिंग बॉटम पैटर्न है डेली चार्ट्स पर। स्टॉक है टाटा कंज्यूमर, 605 का बंद है। मैंने कल 599, 600 के आसपास कवर की थी। एक 608 तक जाके 605 आया है। मुझे लगता है आज के दिन में 621 तक जाना चाहिए। मेरा स्टॉप लॉस होगा 598 का।
598 के स्टॉप लॉस के साथ 621 के टारगेट के लिए आप करें खरीदारी। ये राय है वागले साहब के लिए टाटा कंज्यूमर्स में खरीदारी करने की। किरण जी सुप्रभात, बताएं सर आपकी पिक।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीप और सारे दर्शकों को मेरी क्रिसमस। मे, मेरा भी पिक टाटा कंज्यूमर ही है, बहुत ही शानदार पैटर्न है। अभी वागले जी ने सब कुछ बता दिया, पर जिस तरीके से ये स्टॉक निकल रहा है बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट है।
ओपन ब्लू स्काई टेरिटरी में चल रहा है। मेरा थोड़ा सा स्टॉप लॉस और टारगेट्स थोड़े से अलग है। आज के लिए मेरा स्टॉप लॉस 590 का है, मेरा टारगेट 625 का आज कल के लिए है और यानी सोमवार के लिए है। और अगर हम एक हफ्ते का वक्त देते हैं तो मिनिमम 640 के टारगेट्स आपको देखने को मिल जाने चाहिए। तो मेरा मानना है कि एक हफ्ते का व्यू लेके चलना चाहिए इस काउंटर में और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करना चाहिए।
ओके, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाकर करें खरीदारी। आइए राजेश जी से भी लेते हैं उनकी बेहतरीन pick. Rajesh ji good morning, बताएं sir.
Good morning Anil ji, good morning everyone and merry Christmas to everyone. Anil ji, मेरा जो पिक है वो है आईटी पैक से और वो रहेगा विप्रो। विप्रो का सेटअप जिस तरीके का है, मुझे लगता है कि थोड़ा सा अगर इसको पोजिशनली भी होल्ड करें तो ये स्टॉक में काफ़ी अच्छे रिटर्न आते हुए दिखेंगे। तो अभी आज के लिए शांता पिक के तौर पर विप्रो रहेगा। मेरा इमीडिएट जो टारगेट है वो trading पॉइंट ऑफ व्यू से जो टारगेट रहेगा वो करीब रहेगा 400 405 तक का। लेकिन मैं इसमें सजेस्ट करूंगा कि थोड़ा सा इसको अगर होल्ड करें और इसमें थोड़ा सा पोजिशनल बेसिस पे बाय एंड एक्यूमुलेट करें तो ये स्टॉक काफ़ी अच्छे रिटर्न देते हुए भी दिखेगा। तो उसके टारगेट जो मुझे लगते हैं पोजिशनली वो आना चाहिए करीब 440 के आसपास। तो अभी trading के हिसाब से अगर बाय करते हैं तो 400 405 के टारगेट होंगे, स्टॉप लॉस होगा 372 का। और पोजिशनली बाय करके अगर इसको होल्ड करेंगे, बाय एंड एक्यूमुलेट करेंगे तो इस पे 440 तक के टारगेट भी आते हुए दिखना चाहिए।
ओके, तो विप्रो में खरीदारी करने की राय है इस वक्त आपके लिए। ये है राजेश जी की pick. Sumit ji good morning, बताएं सर आपकी pick.
Good morning Anil ji, सभी को मेरा नमस्कार और मैरी क्रिसमस की सबको बहुत बहुत बधाई। और यहाँ से एक अच्छा मूव मार्केट्स में भी देखने को मिलना चाहिए और stocks में भी देखने को मिलना चाहिए। तो आज का जो सेंटा पिक है वो है डाबर। डाबर में खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। एग्जिस्टिंग लॉन्ग पोजीशंस होल्ड करके चले। 510, 505 के आसपास डाबर में लॉन्ग पोजीशंस इनिशिएट करें और यहाँ से ऊपर में 520 के इमीडिएट टारगेट बनेंगे। 520 का लेवल टूटने के बाद स्टॉक में मोमेंटम और बढ़ेगा और 540 रुपए तक के लेवल भी पोजिशनली डाबर के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो डाबर में कोई भी डिप आता है तो खरीदारी करें, एग्जिस्टिंग लॉन्ग पोजीशंस होल्ड रख के चले। नीचे में 495 का स्टॉप लॉस, ऊपर में 520, 540 तक के लेवल जल्दी डाबर में देखने को मिलने चाहिए।
ओके, 520, 540 इन दो टारगेट के लिए डाबर में करनी है आपको खरीदारी। सेठी साहब गुड मॉर्निंग, आपका भी स्वागत है। आपकी पिक्स तो कमाल कर रही है, इन्फोसिस के बाद आपका वेदांता ये भी जबरदस्त कमाल करता हुआ दिखा रहा है। आज जो खबरें आई वो भी बड़ी जबरदस्त है कि प्रमोटर खुद हिस्सेदारी खरीद रहे हैं। आप लगातार काफ़ी निचले स्तरों से सौ रुपये के आसपास से वेदांता रिकमेंड करते भी आ रहे हैं। बताएं सर आज की आपकी पिक्स।
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. सबसे पहले तो अनिल जी आपको, दीपांशु को, पैनल में बैठे सभी experts को और सबसे खास Zee Business के व्यूअर्स को मेरी ओर से मेरी क्रिसमस। अब जहां तक आपने इंफोसिस और वेदांता का जिक्र किया, दोनों stocks पे मैं काफी बुलिश था और वेदांता पे तो आपने भी मेरा काफी बार साथ दिया, आपने भी मुझे याद है इस बार दिवाली पे भी आपकी पिक थी और वहां से जबरदस्त रिटर्न्स बने हैं। और ये जो खबर है ये मुझे लगता है बहुत दिनों बाद, या मुझे तो याद नहीं आता कि हमने कभी ऐसा सुना हो कि ब्लॉक के जरिए खरीदारी होगी, ब्लॉक के जरिए सेल बिकवाली होती है, ये तो देखा था, ब्लॉक के जरिए खरीदारी होगी ये भी कोई लिमिटेड ही टाइम होता है और आज वो होने जा रहा है। तो मुझे लगता है डेफिनेटली एक अच्छा इसमें आज भी अपसाइड देखने को मिलेगी इस स्टॉक में। बाकी अनिल जी, मेरा आज का सेंटा स्टॉक है सन टीवी, जो कि एक दिग्गज मीडिया कंपनी है। जिस तरह से खबरें आई है कि डीटीएच की गाइडलाइंस में बदलाव किया है और उसके अंतर्गत 100% एफडीआई का डीटीएच में रास्ता साफ हो गया है, तो एक काफी बड़ा प्लेयर है, अच्छा प्लेयर है। और अच्छी बात यह भी है कि आज ही ये स्टॉक एफएनओ के बैन से बाहर आया है, तो इस स्टॉक में खरीदारी करने की सलाह। आज का टारगेट रहेगा 510 का, स्टॉप लॉस रहेगा 480 का। और इसके साथ ही एक डिस्क्लेमर के साथ कि Zee Business की ग्रुप कंपनियां, मुझे लगता है जी एंटरटेनमेंट और डिश टीवी, इन दोनों में भी तेजी करनी चाहिए, ये दोनों stocks भी अच्छे लग रहे हैं। इसके अलावा अनिल जी, सेल में खरीदारी करने की सलाह है। ये स्टॉक भी आज एफएनओ बैन से निकला है, बट जिस तरह से स्टील stocks के लिए खबरें आ रही है, अभी अभी थोड़ी देर पहले चैनल पे भी खबरें थी कि स्टील stocks के लिए पॉजिटिव कुछ खबरें भी है, और जिस तरह से प्राइसेस बढ़े हैं स्टील के, मुझे लगता है ये स्टॉक आज बिल्कुल कमाल करना चाहिए। तो इस स्टॉक में भी आज ही के मेरे टारगेट है तिरसठ रुपए के, स्टॉप लॉस रहेगा 57 का। इसके अलावा मुझे लगता है अनिल जी, डाइवेस्टमेंट की जो थीम है उस पर फोकस करना चाहिए। जिस तरह से सरकार बिल्कुल एग्रेसिवली डाइवेस्टमेंट के लिए काम कर रही है, मुझे लगता है जो एफएनओ स्पेस में दोनों स्टॉक है, कॉनकॉर और BPCL, container corporation and BPCL, उन दोनों में भी तेजी की सलाह रहेगी। पिछले कुछ दिनों की जो बाजार में गिरावट आई थी उसमें ये दोनों stocks भी थोड़े करेक्ट हुए और अच्छा मौका है इन लेवल्स पे खरीदारी करने का। तो कंटेनर कॉर्पोरेशन बीपीसीएल में भी खरीदारी करने की सलाह है। और फाइनली एसीसी, जिसके लिए भी खबरें पॉजिटिव है, जो टीकेएच टेक्नोलॉजी और नो हाउस फीस में जो इनके पेरेंट है होलसिम लफार्ज, उन्होंने जो कम किया है या स्टेटस को मेंटेन किया है, जो कि बाजार डर रहा था कि वो बढ़ेंगी, तो मुझे लगता है एसीसी में भी बिल्कुल करंट लेवल्स पे खरीदना चाहिए। इस पर भी आज एक तेजी करने की सलाह।
ढेर सारे stocks हैं सेठी साहब की लिस्ट में, जिसमें से सबसे बेस्ट है सन टीवी, जहां 510 के टारगेट के लिए करिए खरीदारी। सेल खरीदारी कर सकते हैं आप सत्तावन रुपए के स्टॉप लॉस के साथ। इसके अलावा बीपीसीएल, कॉनकोर, ये दो स्टॉक हैं। एसीसी भी यहां पर आपके लिए खरीदारी करने की राय। तो एसीसी अंबुजा के लिए भी अच्छी खबर यह है कि दो साल के लिए जो ये टेक्निकल नो how TKH, इसकी जो रॉयल्टी देते हैं होलसिम को, जो इनकी होल्डिंग कंपनी है, आ, वो वहीं एक परसेंट पर बरकरार रहेगी। डर ये था काफ़ी लंबे समय से कि ये बढ़ सकती है, लेकिन फाइनली अब कल एसीसी और अंबुजा दोनों ने इन्फॉर्म किया है एक्सचेंजेस को कि अगले दो साल के लिए ये रॉयल्टी एक परसेंट पर ही रहेगी। तो एक खतरा टल गया सेम दो साल के लिए और बढ़ेगी नहीं, ये भी पक्का है। तो एसीसी अंबुजा यहाँ पर रखिए फोकस, यहाँ पर खरीदारी होने की पूरी पूरी संभावना आपके लिए। आइए कुछ और stocks जो आज खबरों के दम पर, वेदांता चूंकि जिक्र तो कर चुके हैं सेठी साहब, लेकिन चार्ट्स पर क्या कल कुछ बड़े ब्रेकआउट के संकेत हैं? राजेश जी जरा देखिए इसे और बताइए आज के लिए ऊपर के लेवल्स क्या हो सकते हैं।
तो बिल्कुल अनिल जी, ये स्टॉक में जिस तरीके से पिछले दिनों में काफी अच्छी बाइंग एक्शन देखने को मिली और स्टॉक अब 150 के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो बिल्कुल मुझे लगता है कि 175 तक का भी इसमें अपमूव यहाँ से एक्सपेक्ट किया जा सकता है, क्योंकि स्टॉक में अगर देखें तो पूरा एक रिवर्सल देखने को मिला और जो पिछले दिनों में जो एक गिरावट हुई थी वो पूरी रिकवरी इसमें स्टॉक में देखने को मिली। तो ये स्टॉक अब यहाँ से 175 की तरफ बढ़ते हुए दिखना चाहिए। करंट लेवल से यहाँ से 142 के आसपास स्टॉप लॉस रख ले और 175 के इमीडिएट टारगेट मुझे लगता है वेदांता में देखने को मिलना चाहिए।
ओके, तो ये है आपके लिए राय इस वक्त वेदांता के लिए। आ, बड़ी खबर इस वक्त आती हुई यहाँ पर फोकस करिए। एनसीसी ये एक और स्टॉक है जिस पर फोकस करिए और यहाँ पर राय दीजिए सुमित जी। 30 तारीख को होने वाली है बोर्ड बैठक जिसमें प्रमोटर्स को प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट करने पर वारंट्स देने पर विचार किया जाएगा। आ, कल स्टॉक बड़ा मजबूती के साथ बंद हुआ, क्या कुछ और तेजी हो सकती है?
अनिल जी, वैसे भी स्टॉक एकदम मजबूती दिखा रहा है, स्टॉक एक तेजी के ट्रेंड में है। लास्ट छह महीने में स्टॉक ने लोअर लेवल से कंटिन्यूसली एक तेजी ही दिखाई है, बीच में छोटा सा गिरावट आया है लेकिन ओवरऑल तेजी का व्यू मेंटेन है। तो आई थिंक ये स्टॉक के अंदर बाय का व्यू लेके ही काम करना चाहिए। स्टॉक का जो इमीडिएट ऊपर में हर्डल है 5960 के पास है, जैसे ही 5960 रुपीस का लेवल ऊपर में ब्रेक होगा एनसीसी के अंदर तो उसके बाद मोमेंटम और स्ट्रांग होगा और फिर पैंसठ से सत्तर रुपए तक के लेवल एनसीसी में आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं। तो डिप्स में स्टॉक में खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। एग्जिस्टिंग पोर्शंस होल्ड करें, साठ रुपए के इमीडिएट टारगेट, फिर पैंसठ से सत्तर रुपए तक के लेवल एनसीसी में आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं।
ये है आपके लिए राय। इस बीच बंसल जी आपके लिए स्पाइस जेट ने आज से मालदीव्स की, मैं तो मालदीव बोलता हूँ, द्वीप मालदीव्स, मालदीव्स, हाँ द्वीप के हिसाब से मालदीव्स है हमारे मालदीव में, मालदीव के लिए यहाँ पर फ्लाइट शुरू हो चुकी है। तो टिकट तो आप खरीदेंगे नहीं फ्लाइट का, ये मुझे पता है, शेयर ही खरीद लीजिए सर।
नहीं अनिल जी, ये गलत फहमी अनिल जी आपको कैसे है कि मैं टिकट नहीं खरीदूंगा। अनिल जी मेरी ऑलरेडी 18-19 फरवरी से अनिल जी 21 फरवरी की टिकटें बुक हो रखी हैं और अगर अनिल जी वैक्सीन लग गया तो यात्रा करूंगा, नहीं तो अनिल जी टिकट कैंसिल कर दूंगा।
अच्छा,
और टिकट भी अनिल जी मालदीव की बुक हो रखी है। तो और अनिल जी हाँ।
क्या बात है, वाह। अच्छा, आपको कोई साथ में ज़रूरत हो कोई आ, सामान वामान कैरी करने के लिए, साथ में कहीं आपकी हेल्प करने के लिए कहीं असिस्टेंट की ज़रूरत हो तो बता दीजिए, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, लोग तैयार हैं आपके साथ जाने के लिए।
अनिल जी, फिर अनिल जी गलतफहमी हो रही है अनिल जी आपको। अनिल जी मैं तो खुद असिस्टेंट बन के जा रहा हूं किसी के साथ।
आपका दुख दर्द मैं समझ सकता हूँ, मेरी हार्दिक सहानुभूति आपके साथ है बंसल जी, लेकिन जब तक सामान उठाना उठाइए, बाकी बचे हुए समय में एंजॉय जरूर करिएगा। बताइए स्पाइस जेट पर आपकी राय चार्ट देखकर। जी
अनिल अनिल जी राय बहुत पॉजिटिव है और इनफैक्ट यहाँ पर 93 रुपीस 93 रुपीस का स्टॉप लॉस बैठता है और टेक्निकली पहला टारगेट यहाँ पर 104, 105 का बैठता है। अगर 105 के लेवल्स टूटेंगे तब काफी बड़ा एक्शन होगा। As of now 93 stop loss है, 104, 105 टारगेट है।
आ, ये आपके लिए 104 105 के टारगेट के लिए आप करें खरीदारी, ये है राय आपके लिए।